जय श्री राम, हर हर महादेव। आपका हमारे YouTube channel पर स्वागत है दोस्तों। आज के वीडियो में बात करेंगे गणेश चतुर्थी के दिन इस उपाय को कर लेते हैं तो आपकी बड़ी से बड़ी समस्या भगवान गणेश जी दूर कर देंगे। दोस्तों, भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को गणेश चतुर्थी का पर्व मनाया जाता है। इस बार यह शुभ तिथि 7 अगस्त दिन शनिवार को है। धर्म ग्रंथों के अनुसार इस दिन भगवान गणेश का प्राकट्य माना जाता है। इसलिए गणेश चतुर्थी के पर्व को देश भर में खास तौर पर महाराष्ट्र में बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। विघ्नहर्ता, बुद्धिदाता भगवान गणेश को प्रसन्न करने का इससे अच्छा दिन नहीं मिलेगा। शास्त्रों में जीवन को सरल और सफल बनाने के लिए गणेश चतुर्थी पर किए जाने वाले कुछ उपाय के बारे में बताया है। इन उपायों को करने से जीवन के सभी विघ्न दूर होते हैं और भाग्य का साथ मिलता है। आइए जानते हैं गणेश चतुर्थी पर किए जाने वाले कुछ उपायों के बारे में। दोस्तों, वीडियो कृपया अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। दोस्तों, इस उपाय से दूर होंगे सभी विघ्न, जीवन में उन्नति और सौभाग्य प्राप्ति के लिए गणेश चतुर्थी के दिन कुम्हार के चाक से थोड़ी से मिट्टी लें और अंगूठे बराबर भगवान गणेश की मूर्ति बना लें। इसके बाद चौकी पर लाल कपड़ा बिछाकर विधि पूर्वक पूजा अर्चना करें और ए यू एम ह्रीं ग्रीन ह्रीं मंत्र का 108 बार जप करें। यह आप लगातार अनंत चतुर्दशी यानी 10 दिन तक करते रहें। ऐसा करने से सभी विघ्न दूर होते हैं और सकारात्मक शक्ति आसपास बनी रहती है। दोस्तों, अगर आप आर्थिक समस्याओं से परेशान हैं तो गणेश चतुर्थी के दिन 22 दूर्वा को एक साथ जोड़ लें और 11 जोड़े तैयार कर लें। ध्यान रहे कि एक गांठ दो दूर्वा से बनती है। इसके बाद 11 गांठों को भगवान गणेश के माथे से छूकर चरणों में अर्पित कर दें। इसके बाद गंध, फूल, दीप, धूप आदि चीजें अर्पित कर दें। इस प्रक्रिया को आप अनंत चतुर्दशी तक करते रहें। ऐसा करने से भगवान गणेश की कृपा प्राप्त होती है और धन संबंधित समस्याओं से मुक्ति मिलती है। दोस्तों, यदि आप नौकरी व व्यवसाय में उन्नति पाना चाहते हैं तो उसके लिए गणेश चतुर्थी के दिन घर में पीले रंग की गणेश जी की प्रतिमा स्थापित कर पूजन करें। गणेश पूजन में हल्दी की 5 गांठ चढ़ाएं और फिर श्री गणाधिपतये नम पास मंत्र का जप करें। इसके बाद 108 दूर्वा पर गीली हल्दी लगाकर हर दूर्वा को चढ़ाते समय श्री गजवक्त्रम नमो नम मंत्र का मन ही मन जप करते रहें। यह आप अनंत चतुर्दशी यानी 10 दिन तक करते रहें। ऐसा करने से उन्नति के द्वार खुलते हैं और सफल होने के रास्ते में आ रही अड़चन दूर होती है। दोस्तों, यदि आप धन संबंधित समस्या से मुक्ति पाना चाहते हैं तो गणेश चतुर्थी के दिन भगवान गणेश के पूजन में घी और गुद्दा का भोग लगाएं।
इसके बाद गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ करें और पूजन करने के बाद घी और गुड़ गाय को खिला दें और फिर इच्छानुसार गरीब व जरूरतमंद को दान करें। ऐसा करने से कर्ज की समस्या खत्म होती है और धन के मार्ग प्रशस्त होते हैं। यह किस्मत बदलने का अचूक उपाय है। दोस्तों, वीडियो हमारी अच्छी लगे तो लाइक कर देना और सभी दोस्तों को शेयर कर देना और सनातन धर्म की अच्छी से अच्छी जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर ले। धन्यवाद। जय श्री राम।